हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं झटपट से बनने वाली अमृतसरी पनीर भुर्जी की रेसिपी लेके आई हूँ। ये देखिए, ये पनीर भुर्जी ना बहुत ही आसान है बनाना, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी और स्वादिष्ट लगती है। आप इसे पराठे, पूड़ियाँ, चावल किसी के भी साथ खा लें, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो फ्रेंड्स, इस भुर्जी को बनाने के लिए मैं यहाँ पे होममेड छेनी ले ली और इसे कॉटन के कपड़े में अच्छी तरह से निचोड़ के इसके जो एक्स्ट्रे पानी थे मैं उसे निकाल के रेडी कर ली हूँ। ये देखिए, और ये बहुत ही बढ़िया ड्राई हो गई है। तो मैं सारे जो पनीर है उसे टुकड़े टुकड़े में कर ली हूँ। तो सबसे पहले मैं गैस को ऑन कर ली, कढ़ाई को रख दी। गैस की फ्लेम को मैं मीडियम में रखी हूँ और कढ़ाई में डाल दी सरसों का तेल। तेल में डाल दिए चार से पाँच काली मिर्च, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो लौंग, एक चम्मच जीरा, एक सूखी लाल मिर्च, एक हरी मिर्च को डाल दिए तोड़ के। और ये देखिए, आधी छोटी चम्मच मैं इसमें हींग डाल दी हूँ और सभी चीज़ों को अच्छी तरह से चटकने के बाद मैं इसमें डाल दिए बारीक कटी हुई प्याज। और प्याज को मैं गैस की मीडियम फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करूँगी। तो मैं यहाँ पे लहसुन, अदरक, हरी मिर्च का पेस्ट ले ली, उसमें डाल दी एक चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच काली मिर्च जीरे के पाउडर, एक चम्मच मैं इसमें डाल दी धनिया पाउडर, एक चम्मच डाल दी तीखी लाल मिर्च, एक चम्मच मैं इसमें डाल दी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अब ना थोड़ी सी पानी डालकर मैं इसका एक घोल बना ली हूँ। और ये देखिए प्याज ना सॉफ्ट हो गए, मैं इसे थोड़ी देर और भी भून लेती हूँ। और ये देखिए फ्रेंड्स, अब प्याज गोल्डन ब्राउन हो गई है। तो मैं इसमें ना सारे मसाले डाल दिए जो मैंने घोल के रखे थे। और मसाले को ना मैं गैस के मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक भूनूंगी। ये देखिए फ्रेंड्स, दो से तीन मिनट हो चुके हैं। तो अब मैं इसमें डाल दिए बारीक कटे हुई टमाटर। तो एक मीडियम साइज़ के टमाटर को मैं बारीक कट करके इसमें डाल दी हूँ। और अब मैं टमाटर को गलने तक मसाले के साथ फिर से तीन से चार मिनट तक भूनूंगी। ये देखिए फ्रेंड्स, मसाले अच्छे से भुन गए। तो मैं इसमें मसाले वाले कटोरी से दो चम्मच पानी डाल दिए और फिर से मैं ना मसाले को थोड़ी देर भून लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, अब ना मैं इसमें ग्रेवी के लिए पानी डाल दी और मैं इसे मिला लूँगी। उसके बाद मैं इसमें डाल दिए एक चम्मच कश्मीरी मेथी के पत्ते। तो थोड़े से क्रश करके हाथों से डालें, इससे बहुत ही बढ़िया खुशबू भी आती है और स्वाद भी लगती है सब्जी खाने में। ये देखिए, अब ना ग्रेवी से उबाल आना स्टार्ट हो गए। तो अब मैं इसमें टुकड़े किए हुए जो पनीर रखे थे उसे मैं डाल दूँगी। और फ्रेंड्स, मैं इसे गैस की मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट तक पकाऊंगी ताकि जो पनीर है वो अच्छी तरह से मसाले के साथ सेट हो जाए। उसके बाद मैं इसमें डाल दी एक चम्मच गरम मसाला पाउडर। और ये देखिए, मेरी पनीर भुर्जी जो है वो बनके बिल्कुल रेडी हो गई है। तो अब ना मैं गैस को ऑफ़ कर लेती हूँ और मैं इसे नीचे कर लूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना बढ़िया लग रहा है ना, और बन गई ना झटपट से। तो मैं इसे सर्व कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, ज़रूर एक बार इस पनीर भुर्जी को ट्राई कीजिएगा। अगर पनीर भुर्जी टेस्टी स्वादिष्ट लगे तो एक प्यारा सा कमेंट भी कीजिएगा।